इसलाम अलेकम जी मेरा नाम मुहमद फैसल खान है 6811 मेरा बेल्ट नमबर है और मैं जिला पुलिस में नोकरी करता हूं पंजाब पुलिस लाहोर में उसके बाद मैं लीड फोर्स में चला गए जो पंजाब पुलिस का यह विंग है जिसके अंदर ऑपरेशनल और सकार्ड की न आठाय किये नोजाँों को और सबिस्केटर को और आरह तरीके से माई उनके ओपर तश्दुत किया वह टवर जो بھی उनका मामला था लेकिन एक रियांसती इदारा क्या दूसरे रियांसती ःदारे की उपर इस तरह से लीगली किसी भी तरह किसे अटेक करने का मुतहमिल होती आपना क्या उसके पास कोई जवाज है बिलकुल भी नहीं है आयन इसका जवाज नहीं देता दूसरी बात आज ये विडियो इसलिए मैं यहां पर रिकॉर्ड कर रहा हूं कि मैं अपने उन भाईयों के साथ जो वहां पर थाना भावल लगर में पिटे हैं उन गुंडों के हा या इलीड फॉर्स का मैं जवान हूँ यह देखें यह इसके पर टैग है और यह शूज है और यह बेल्ट है आपको पते हैं यह शूज बेल्ट और यह टोपी मैं क्यों जला रहा हूं यह घुलामी की इलामते हैं अब गुलामी की इलामते हैं हम बड़ी इज़त के साथ न उन भाईयों के साथ जिनके साथ नहां पे जुम और जियाती हुए है रियास्ति एदारे हमारा सोशल मीडिया नाम नहाथ सोशल मीडिया जो हर वकत इसराइल में बच्चों के मरने की फलस्तीन घजा शाम अराग लिबनान का का पे लोगों के मरने की बाते करते हैं और जुम साथ है आपका मुझे बताईए वैसे आप जाके लोग आईजी साथ आप ने तो रिसेंट यह भी आवार्ड भी लिया सदर साथ से तो मुझे बताईए अब आप कहां पर रहें यह कौन से सुल्ह आप लोगों के साथ करते पिड़ते हैं आखरी एक बात कहना चाहूंगा सी 2009 में लिवर्टी में एक वाक्या हुआ था डीजी रेंजर साथ की वहां पर गाड़ी गई उनका बेटा था शायद तो डीजी रेंजर साथ के बेटे को मना किया कांस्टेबल मुहमद खलील ने मना किया कि अब गाड़ी यहां पर मत खड़ी करें तो प्लीज आप पार्किं के नाम पर मुलक बने यह गुंडा करती है मुझे पताएं यह तो सामराज है यह तो सामराज चल रहा यहां पर मुझे बताएं यह कौन सी कौम है यह कौई सा मुलक है कोई law and order नहीं है लोगों की माओ बेनों की ओपर उनके कमरों में से कैमरे निकल रहे हैं पॉलिटीशन्स की नंगी और गंदी वीडियो रिलीज हो रही है क्या कर रहे हैं ये वो मुले के जहां पर जज़ों को भी इनसाफ के लिए द्वाइया देनी पड़ रही है मेरे लिए ये बात मेरे लिए नकाबले बरदाश्त है बहर हाल मैंने आज अपने डिपार्टमेंट के साथ अपना जहरे यकजहती के लिए ये स्टेप उठाया है कि मैं कहा रहा हूँ अब मैं अब इस मैग में मजीद नी रह सकता अब बिलीव कीजे मेरा डेड़ माँ का बच्चा है आज मैंने उसको जा के देखा जब मैंने ये कदम उठाने का किसी एक दो अफराद से पूछा तो अनने मुझे का ये मत करो तुमारे बच्चे रूल जाएंगे और मैं कांस्टेबल मुम्मद फैसल खान अपने उन भाईयों के साथ जिनके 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 साथ जि जाजी जाजी जाज़ जाज़ जोगए जाज़ थे कर दो एक। मुझे बाइड़ को जिनके साथ महां पर जुलम होई और जियाति हुई है बहुत ज्यादा अफसूस हुए मुझे इस बात का कि उस्मान अन्वर साथ यकीन माने दिल दुखा आपको टिक टॉक की उपर आके एक गजिटिड आफिसर अपनी दुखाया दे रहा है कि हमने ये किया वो कि आपने क्या किया मुझे बताएं कौम के लिए आपने कितना जलम किया पाकिस्तान के सियासी वर्करों के उपर कोई असा बंदा बताएं जिसके साथ आपने जलम नहीं किया कितना जलम मलाजमों के साथ होता है आपने सिर्फ अफसरान को नवाजा है और पाकिस्तान की पंजाब पुलिस पंजाब के अंदर मुझूद गहरतमन अफसरान को अभी भी मेरी तरफ से सल्यूट है वो जो एक परसंट है और शर्म आनी चाहिए आईजी साहब आपको और बाकी तमाम उन लोगों को जो भी भी पंजाब पुलिस के साथ नहीं खड़े हैं बससलाम पाकिस्तान जिन्दाबाद या भी देखिए इसका मैं जलाने लगा हुआ प्लीज कायम रहेगा और एक वकत आएगा जब यहां से जलम और यह सामराजी कुवतें यह बदमाशी जिस सरकारी सताबर की जाती है इदारा जाती गुंडा गर्दी और बदमाशी